थीन मेहने परिक्षा होती थी दो से तीन मेहने पेड़ना माने में लगते थी उस छात्र के साथ आप खिलवाड कर रहे हैं जो देश का भूस्य है जो देश की आधर सिला रखने वाला है या छात्रों के भूस्य के साथ खिलवाड करके शिक्सन सहस्थानों को अपवित्र करते हैं। कि व्यदेश के सभी behen उनके मन में एक ललक होती है, सुनाण कलास के साथों जूडने की हैं। उनके मन में एक ललक होती है अपनी विश्टिन लाप recipients को देखने की। उतरप्रदेश के मुख्यमंत्री योगियाद तिनाथ लखनव पहुचे जहां उन्होंने एक कारेक्रम के दौरान कई मेधावी चात्रों को सम्मानित किया इस दौरान उन्होंने दस्मी और बार्मी कक्षा के विभन बोट के चात्रों को भी सम्मानित किया साथ ही मुख्यमंत्री ने पहले और अपके सक्षा व्यवस्था को लेकर कई बाते कहीं और व्यगत वर्षों में सक्षा के छेत्र में हुए बदलावों पर भी प्रकास डाला हाई स्कूल और इंटर्मिडियेट के विभिन बोर्डों के यूपी बोर्ड, CBST बोर्ड या ISST बोर्ड के जो भी मेधावी छात्र है प्रदेश अस्तर के प्रदेश की मेरिट सूची में जिन्होंने अस्थान बनाया है उन्हें आज यहां प्रदेश में और जन्पद अस्तर के मेरिट से जुड़े भी सभी वे धावी छात्रों को जन्पदस्तर पर प्रदेश सरकार के मंत्री और अन्यमाने जन्परत निधियों की उपस्तिति में आज सम्मानित किया जा रहा है इस उसर पर मैं प्रदेश सासन की ओर से आप सब को प्रदेश से बढ़ाई देता हूँ किसी भी राज्य के बोर्ड से सबसे बड़ा बोर्ड उतरदेश का माध्यमिक प्रिक्सा बोर्ड है और लगबग 56 लाग चातर चातराएं प्रिक्सा में यहां भाग लेती है यानि तीन मेहने प्रिक्सा होती थी दो से तीन मेहने पैणा माने में लगते थे फिर दो मेहने प्रवेस लेने में लगते थे आट नो मेहने इसी में बितित हो जाते थे फिर परव और सेभार आ गये उसके बाद परिक्सा सुरू हो जाती थी ये उस छात्र के साथ आप खिलवाड कर रहे हैं जो देश का भूस्य है जो देश की आधार शिला रखने वाला है उसके साथ जब खिलवाड करेंगे इसका मतलबाद देश के साथ खिलवाड कर रहे हैं प्रगतिसक के साथ खिलवाड कर रहे हैं और जो भी नकल के माफिया हैं समाज के वे सबसे बड़े दुस्मन हैं जो नगल करा करके या छात्रों के भूश्य के साथ खिलवाड करके सिक्सण संस्थानों को अपवित्र करते हैं वे देश के सही माइने में दुस्मन है ऐसे दुस्मनों को चिन्नित करके वे किसी भी संस्तान से जुड़े वे हो चिन्नित करके उनका समाजिक वहिस्कार भी होना चाहिए और प्रसासन को भी उनके साथ सक्ती से निपटने की कारवाई करने चाहिए जो छात्रों के भौत से के साथ खिलवाड करके देश के भौत से के साथ खिलवाड क एक लाग तैंटीस हजार विद्ध्यालेयों को बहुत अच्छा विद्ध्याले बनाया है आज से छे वर्स पहले अगर आप उन विद्ध्यालेयों में गय होते तो आपको बेसिक सिसा परिश्चत के वे विद्ध्याले ऐसे लगते जैसे कोई खंडर है बेतर पीप थे काई जमी भी थी बड़े बड़े पेड उगे भे थे अस्त व्यस्त माहोल था अंदर पेड अंग अंदर भी जाडियां बहुत सारी जगे उगी हुई दिखती थी पूड़ा जगे जगे पड़ा रहता था कच्छा फर्स था पैलेट नहीं थे बेजल की विवस्ता नहीं थी लाइट नहीं थी लाइबरेरी और अन्य उसकी बाद तो दूर है यह वहां के माहोल से ज्यादा तरकिया लेकिन जन से भागिता के मात्यम से सरकार ने जब आवहान किया पैणाम हुआ एक लाग तैंतीस हजार विद्याले ऑपरेशन काया कल्प के मात्यम से अच्छी फ्लोरिंग हो गई फरनीचर हो गया बालक-बालिकाओं के लिए ट्वैलेट हो गया पेजल की विवस्ता हो गई किस्मार्ड कलास आ गई वहां पे लैब बन गई उनकी लैबरेरी बन गई बहुत सारे विद्याले मुझे जाने का उसर प्राप्त हुआ आज बच्चे आते हैं देखते हैं उनके मन में एक ललक होती है इसमार्ड कलास के साथ जुडने की उनके मन में एक ललक होती है अपनी डिजिटल लैबरेरी को देखने की उनके मन में एक ललक होती है कि लाबरिली में हम भी अपने पाठ्ठे करम के इतर कुछ नई पुस्टकों को देख सकें और ये एक नई ललक मुझे वहां पे उन बच्चों के साथ जब संबाद बनाने का उसर प्राप्त हुआ ये भी हमने वहां पर देखा और बहुत अच् अच्छा लगा कि माध्या से बेसिक सिक्सा परिश्थ के एक लाग तैंतीस हजार विद्याले जन सेभागिता के माध्यम से और से सार निदी से उनका काया कल्प हो सकता है ऐसे ही माध्यमिक सिक्सा परिश्थ चाहेगा तो माध्यमिक सिक्सा विभाग चाहेगा तो माध्यम तिक्सा से जुड़े भी बिद्यालेयों को भी हम लोगों को उसी तर्च पर आगे बढ़ाने का कारे करना चाहिए.